हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. तो हमने अपने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था कि कैसे हम एक नोड को इंसर्ट कर सकते हैं सिंगली Linked List के एंड में। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे हम एक नोड को इंसर्ट कर सकते हैं सिंगली Linked List में एट ए गिवन पोजीशन। तो मान लो हमें ये सिंगली Linked List दी गई है, जिसकी साइज अगर देखें तो फोर है, क्योंकि इसके अंदर चार nodes हैं। और अब हमें एक नोड इंसर्ट करना है एट ए गिवन पोजीशन, जहाँ पर पोजीशन स्टार्ट होगी इंडेक्स ज़ीरो से। तो हमें नोड इंसर्ट करने के लिए एक पोजीशन दी होगी जो कि जीरो इंडेक्स होगी। इसका मतलब अगर हमें ये सिंगली Linked List दी हुई है तो ये हमारा ज़ीरो इंडेक्स होगा, ये फर्स्ट इंडेक्स, ये सेकंड इंडेक्स और ये थर्ड इंडेक्स। तो ओवरऑल साइज फोर है और लास्ट इंडेक्स है हमारा थ्री, और जो फर्स्ट नोड है उसका इंडेक्स है ज़ीरो। तो हमें जो पोजीशन दी होगी, अगर मान लो पोजीशन दी हुई है ज़ीरो, तो उसका मतलब हमें नोड इस इंडेक्स पे डालना है और जो ऑलरेडी एग्जिस्टिंग नोड है वो एक से आगे बढ़ जाएगा। तो जब हम पोजीशन ज़ीरो बोलते हैं, इसका मतलब हमें ज़ीरो इंडेक्स पे नोड डालना है। तो पोजीशन ज़ीरो का मतलब ये भी है कि हम इंसर्ट कर रहे हैं बिगिनिंग में, तो ये हो जाएगा हमारा इंसर्ट एट बिगिनिंग, जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब हमारी लिस्ट की साइज फोर है, तो अगर position is equal to size या फोर, तो वो हो जाएगा हमारा इंसर्ट एट एंड, जो कि हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। और अगर हमारी पोजीशन हुई टू, तो जो नया नोड है वो यहाँ इंसर्ट होगा और एट इसके आगे चला जाएगा। तो इस वीडियो में हम इस एल्गोरिथम का डेमोन्स्ट्रेशन देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो यहाँ पे हमें एक मेथड दिया गया है जिसका नाम है insert at position. उस मेथड के अंदर हम डेटा पास करते हैं और एक पोजीशन पास करते हैं। तो डेटा तो नोड के अंदर स्टोर हो जाएगा और वो नोड इस पोजीशन पे जाके ऐड हो जाएगा लिस्ट के। तो मान लो जब हम सिंगली Linked List का एक इंस्टेंस क्रिएट करते हैं तो हेड की वैल्यू null होती है और साइज ज़ीरो होता है। तो अब हम एक नोड इंसर्ट करेंगे इस लिस्ट के अंदर एट ए गिवन पोजीशन। तो इस मेथड के अंदर कुछ एज केसेस हैं जहाँ पे हमें पोजीशन को चेक करना होता है कि वो एक वैलिड पोजीशन है कि नहीं। तो मान लो हम insert at position call करते हैं जिसमें डेटा टेन है और पोजीशन की वैल्यू माइनस वन है। डेटा टेन और पोजीशन माइनस वन, तो हमें पता है कि लिस्ट हमारी ज़ीरो इंडेक्स बेस्ड है तो पोजीशन की वैलिड वैल्यू ज़ीरो से आगे की होगी। यहाँ पे हमने माइनस वन प्रोवाइड किया है, इसका मतलब ये जो इफ कंडीशन है, if position less than zero, ये हमारा एज केस हो जाएगा। इसका मतलब यहाँ पर पोजीशन इनवैलिड है। तो हम या तो यहाँ से रिटर्न हो जाएंगे या एक एक्सेप्शन थ्रो कर देंगे, इलीगल आर्ग्यूमेंट एक्सेप्शन, जिसमें हम मैसेज देंगे invalid position can not be negative. तो पोजीशन हमारी नेगेटिव नहीं हो सकती। अब मान लो हम ये मेथड कॉल कर रहे हैं इंसर्ट एट पोजीशन, जिसका डेटा टेन है और पोजीशन वन है। तो जब हेड की वैल्यू null है और साइज ज़ीरो है तो हम चाहते हैं पोजीशन वन पे एक नोड इंसर्ट हो जिसका डेटा टेन है। तो इस केस में singly linked list के अंदर एक भी नोड नहीं है और हमें पता है singly linked list का स्टार्टिंग इंडेक्स ज़ीरो होगा, तो ये कंडीशन फॉल्स होगी क्योंकि पोजीशन ग्रेटर देन ज़ीरो है। अब यहाँ पे हम एक और चेक डालेंगे कि पोजीशन ग्रेटर देन साइज, तो ये इसके लिए क्योंकि अभी क्योंकि अभी लिस्ट के अंदर एक भी नोड नहीं है और हम चाहते हैं कि इंडेक्स वन पे नोड इंसर्ट हो, तो ये पॉसिबल नहीं है। तो हम यहाँ पे कंडीशन डालेंगे कि पोजीशन अगर ग्रेटर देन साइज है तो ये एक इनवैलिड पोजीशन है। तो अगर मान लो ये हमारी लिस्ट है तो ये जीरोथ इंडेक्स होगा और ये फर्स्ट इंडेक्स होगा। तो हम बोल रहे हैं कि पोजीशन वन पर एक नोड इंसर्ट करो, जबकि हमारा हेड null को रेफर कर रहा है, इसके अंदर एक भी नोड नहीं है, तो ये एक इनवैलिड पोजीशन है। तो हम फिर से एक एक्सेप्शन थ्रो करेंगे कि invalid position exceeds the list size. तो यहाँ पे साइज ज़ीरो है और पोजीशन वन है, तो वो एक्सीड कर रही है साइज से, तो ये एक एक्सेप्शन थ्रो करेगा। तो ये दो एज केसेस के बाद लेट से हम वापस से मेथड कॉल करते हैं और इस बार हमारी पोजीशन ज़ीरो है, तो यहाँ पे पोजीशन की वैल्यू ज़ीरो है, वो लेस देन ज़ीरो नहीं है, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। हमारा साइज ज़ीरो है और पोजीशन भी ज़ीरो है, तो यहाँ पे ये कंडीशन भी फॉल्स हो जाएगी क्योंकि position is equal to size. तो यहाँ पे हम सिंपली बोल रहे हैं कि जीरो इंडेक्स पे एक नोड इंसर्ट करना है, तो यहाँ पे साइज ज़ीरो है तो हम इसे आसानी से कर सकते हैं, तो ये एक वैलिड पोजीशन है। तो ये सिनेरियो वही है इंसर्टेड बिगिनिंग जो हम अपने पिछले वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। तो सबसे पहले हम मेमोरी में एक नोड बनाएंगे जिसका डेटा टेन होगा। अब यहाँ पर हम एक इफ एल्स कंडीशन प्रोवाइड करेंगे। तो अगर हमें नोड को इंडेक्स ज़ीरो पे ऐड करना है तो उसका मतलब इंसर्टेड बिगिनिंग है, तो इस केस में ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी क्योंकि हम चाहते हैं कि जीरो इंडेक्स पे ये नोड ऐड हो। तो हमने अपने पिछले वीडियोस में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया कि कैसे हम एक नोड को लिस्ट के स्टार्ट में ऐड करते हैं या पोजीशन ज़ीरो पे ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अगर मान लो हमारा हेड ऐसा होता और यहाँ पे कुछ nodes होते तो ये न्यू नोड को अगर हमको पोजीशन ज़ीरो पे डालना है, मतलब इस पोजीशन पे डालना है, तो इस नोड को आगे खिसकाना पड़ेगा। तो इसका मतलब हम ये नोड को यहाँ पर इंसर्ट कर रहे हैं इस तरीके से, और यहाँ पर इंसर्ट करने के बाद हेड को इस नोड को रेफर करना चाहिए, तो हेड को इस नोड से यहाँ पर आ जाना चाहिए। तो हम ये दो स्टेप्स करते हैं। सबसे पहले तो ये लिंक क्रिएट करते हैं, जो न्यू नोड का नेक्स्ट है उसके अंदर हेड की वैल्यू दे देंगे। तो न्यू नोड का नेक्स्ट अभी null है, जब हम हेड की वैल्यू प्रोवाइड करेंगे तो ये कुछ ऐसा होगा। इस वक्त लिस्ट में कोई नोड नहीं है, लेकिन ये एल्गोरिथम इसी तरीके से चलेगी। अगर इधर बहुत सारे nodes भी होते तो भी हम यही करते। तो न्यू नोड के नेक्स्ट में हमने हेड असाइन कर दिया, इसका मतलब हमने ये चेन बनाई। अब इसके अगली स्टेप में क्या करेंगे कि जब ये नोड इंसर्ट हो गया तो हेड इस नोड को रेफर करना चाहिए, तो हेड के अंदर हम न्यू नोड की वैल्यू डाल देंगे। न्यू नोड इस नोड को रेफर कर रहा है, तो इस असाइनमेंट के बाद हेड इस नोड को रेफर करेगा। और ऐसा करने के बाद हमने ये नोड को इंसर्ट कर दिया है जीरोथ इंडेक्स पे, तो हम साइज बढ़ा देंगे, साइज हो गई वन। तो जब ये मेथड एंड होगा तो हमारी लिस्ट कुछ इस तरीके से दिखेगी कि एक नोड हमने इंसर्ट कर दिया जीरोथ इंडेक्स पे, क्योंकि हमारी पोजीशन ज़ीरो थी, और चूंकि इसके पहले हेड के अंदर कोई नोड नहीं था तो हेड इसी नोड को रेफर करने लग गया। अब मान लो हमारी लिस्ट के अंदर एक नोड ऑलरेडी है, साइज वन है, और हम insert एट पोजीशन कॉल करते हैं। हमें अब डेटा इलेवन इंसर्ट करना है पोजीशन वन पर, तो पोजीशन वन है, इसका मतलब फर्स्ट इंडेक्स, और डेटा हमने इलेवन पास किया है। पोजीशन लेस देन ज़ीरो तो ये कंडीशन फॉल्स है क्योंकि पोजीशन की वैल्यू वन है। Position is greater than size, तो साइज वन है और पोजीशन भी वन है, इसका मतलब ये एक वैलिड पोजीशन है। ये जीरोथ इंडेक्स है और हमें अब नोड यहाँ फर्स्ट इंडेक्स पर डालना है, तो ये एक वैलिड पोजीशन है। तो सबसे पहले हमें एक नोड क्रिएट करना होगा मेमोरी में। न्यू नोड मेमोरी में इस नोड को रेफर करेगा जिसका डेटा इलेवन है और उसका नेक्स्ट null है। अब पोजीशन की वैल्यू वन है तो हमें बिगनिंग में इंसर्ट नहीं करना, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। अब हम एल्स पार्ट देख रहे हैं, तो यहाँ पर इन एज केसेस को पार करके हम यहाँ पहुंचे, इसका मतलब ये एक वैलिड पोजीशन है जहाँ पर ये न्यू नोड इंसर्ट होगा। तो मान लो ये हमारी लिस्ट है, ये जीरोथ इंडेक्स, ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड। तो हमें सेकंड इंडेक्स पे ये नोड इंसर्ट करना है और मान लो इस लिस्ट के अंदर डेटा इस तरीके से वन, थ्री, फाइव और सेवन। तो हमें एक नोड को इंसर्ट करना है जिसका डेटा टेन है पोजीशन टू पर, मतलब इस पोजीशन पर। तो जब ये नोड इंसर्ट होगा तो सबसे पहले तो ये जो लिंक है इसे हमें हटाना होगा। मान लो ये हमारा नोड है, ये हमारा न्यू नोड है जिसका डेटा टेन है और हमें इंडेक्स टू पे डालना है। तो इंडेक्स वन और टू कनेक्टेड है, तो हमें ये लिंक तोड़नी पड़ेगी। तो ये जो लिंक टूटेगी इसके बाद ये ऐसा कुछ होना चाहिए कि ये लिंक इस नोड को रेफर करनी चाहिए और हमें इस नोड को इंसर्ट करना है। तो जो न्यू नोड का नेक्स्ट है वो null की बजाय अगर फाइव को रेफर करेगा तो ये नोड कुछ इस तरीके से इंसर्ट हो जाएगा। हेड वन को रेफर करेगा, वन थ्री को, थ्री टेन को, टेन फाइव को और फाइव सेवन को। तो ये नोड बीच में कुछ इस तरीके से इंसर्ट होगा। हमें दो लिंक्स बनाने पड़ेंगे, एक तो हमें एग्जिस्टिंग लिंक को हटाना पड़ेगा और उस लिंक को न्यू नोड को रेफर करना होगा, और जो न्यू नोड का नेक्स्ट है वो हमें उस नोड पे रेफर करना होगा जहाँ पे हमें एक्चुअली नोड इंसर्ट करना है। तो अगर हमें पोजीशन टू पर नोड इंसर्ट करना है तो हमें कैसे भी करके पोजीशन वन पर जाना होगा, क्योंकि हमें ये लिंक तोड़ना है तभी ये नोड इंसर्ट हो पाएगा। तो यहाँ पर हम वही करते हैं, ये जो वाइल लूप है ये हमें जिस भी पोजीशन पर नोड को इंसर्ट करना है उसके एक नोड पहले लेके जाएगा। तो अब हम इस चीज़ का डेमोन्स्ट्रेशन देखेंगे तो ये एल्गोरिथम और क्लियर होगी। हमें सबसे पहले टेम्पररी नोड बनाना पड़ेगा करंट, जो कि हेड से स्टार्ट होगा, क्योंकि हम हेड को डायरेक्टली मैनिपुलेट नहीं करते तो हमें करंट नोड बनाएंगे। अब हम यहाँ पर एक काउंटर बनाएंगे जिसे हम जीरो से इनिशियलाइज करेंगे, क्योंकि हमारी पोजीशन जीरो इंडेक्स है। तो काउंटर की वैल्यू जीरो से इनिशियलाइज की। अब यहाँ पर हमारी कंडीशन डालेंगे कि counter should be less than position minus one. Counter की वैल्यू जीरो है, पोजीशन की वैल्यू वन है, तो जब हम वन माइनस वन करेंगे तो जीरो हो जाएगा और काउंटर जीरो है, तो zero is not less than zero, तो ये वाइल लूप इस कंडीशन में नहीं चलेगा। और ये कंडीशन इसीलिए सेंस करेगी क्योंकि हमें नोड को फर्स्ट इंडेक्स पे डालना है और हमने डिस्कस किया था कि जिस भी इंडेक्स पे हमें डालना है उसके एक पहले इंडेक्स तक हमें पहुंचना है। तो हम ऑलरेडी करंट को उस इंडेक्स पे लेके आ चुके हैं जो कि जीरोथ इंडेक्स है, और अब हम इस करंट की मदद से ये नोड इंसर्ट कर देंगे। तो ये वाइल लूप की कंडीशन फॉल्स हो गई।
तो ये जो दो स्टेप्स हैं, ये यही काम करेगी। ये पहली स्टेप और ये दूसरी स्टेप। हम सबसे पहले ये स्टेप इसीलिए करते हैं क्योंकि अगर हमने ये लिंक डायरेक्टली तोड़ दिया तो ये दोनों नोड मेमोरी से चले जाएंगे, इसीलिए पहले हम ये स्टेप परफॉर्म करते हैं, उसके बाद ये लिंक तोड़ते हैं। तो अगर हमारी ये लिस्ट होती और हमें नोड को सेकंड इंडेक्स पे डालना होता तो करंट हमारा यहाँ तक आता इस वाइल लूप की मदद से। तो करंट का जो नेक्स्ट होता, जो कि ये नोड था, वो हम असाइन कर रहे हैं न्यू नोड के नेक्स्ट में, ताकि ये लिंक जनरेट हो जाए इस तरीके से। तो ये लाइन जब एग्जीक्यूट होगी तो करंट का नेक्स्ट अभी null है, तो न्यू नोड का नेक्स्ट भी null ही रहेगा। और अब हमें ये लिंक बनानी है, तो करंट के नेक्स्ट पे हम न्यू नोड असाइन कर देंगे जो कि ये नोड है। तो इस केस में करंट का नेक्स्ट अभी null है, जब हम ये असाइनमेंट करेंगे तो करंट का नेक्स्ट इस नोड को रेफर करेगा। तो इस तरीके से ये जो न्यू नोड है ये इंडेक्स वन पे आ गया है। तो हम साइज को बढ़ा देंगे क्योंकि हमने ये नोड इंसर्ट कर दिया है और लिस्ट के अंदर दो nodes हैं। तो दोस्तों इस केस में ये वाइल लूप एग्जीक्यूट नहीं हुआ था क्योंकि हमें फर्स्ट इंडेक्स पे ही डालना था। तो हम ऑलरेडी जीरोथ इंडेक्स से स्टार्ट कर रहे थे, तो हमने डायरेक्टली ये नोड इंसर्ट कर दिया। ये एल्गोरिथम जो हमने यहाँ देखी वो सेकंड पोजीशन के लिए था। तो अब हम एक नोड इंसर्ट करेंगे जो जीरो और फर्स्ट पोजीशन में ना होके कहीं बीच में हो, तब हम एक्चुअली देखेंगे कि वाइल लूप कैसे हमें जिस पोजीशन पे ऐड करना होता है करंट को उसके एक पोजीशन पहले लेके आता है। तो दोस्तों मान लो हमें ये singly linked list दी हुई है जिसके अंदर तीन nodes हैं, तो साइज थ्री है। अब हमें एक नोड इंसर्ट करना है जिसका डेटा नाइन है और सेकंड पोजीशन पे करना है। तो ये जीरो पोजीशन, ये फर्स्ट पोजीशन और ये सेकंड पोजीशन। तो अब हमें नोड इस पोजीशन पे ऐड करना है। तो ये जो नोड है जिसका डेटा एट है वो एक से आगे चला जाएगा और नाइन, इलेवन और एट के बीच में रहेगा क्योंकि वो पोजीशन सेकंड पोजीशन है। ये कंडीशन फॉल्स होगी क्योंकि पोजीशन की वैल्यू टू है, पोजीशन ग्रेटर देन साइज, तो ये कंडीशन भी फॉल्स है, टू लेस देन थ्री है। सबसे पहले हम एक न्यू नोड बनाएंगे जिसका डेटा नाइन होगा। तो ये न्यू नोड है जिसका डेटा नाइन है और उसका नेक्स्ट null को रेफर कर रहा है। ये कंडीशन फॉल्स होगी क्योंकि हमें पोजीशन टू पे ऐड करना है। तो दोस्तों अब ये एल्स पार्ट ज़्यादा समझ में आएगा। हमें ये नोड नाइन इंडेक्स टू पे डालना है, तो इसका मतलब इस नोड की जगह ये वाला नोड आ जाएगा और ये वाला नोड अब एट को रेफर करेगा। तो इसका मतलब ये कुछ ऐसा दिखेगा टेन, इलेवन, और जब ये नोड इंसर्ट हो जाएगा तो ये ऐसा दिखेगा नाइन, एट और फिर null.
तो ये कुछ ऐसा हो जाएगा क्योंकि ये जीरो पोजीशन है, ये फर्स्ट पोजीशन है, ये सेकंड है, तो जो हमारा नोड एट है वो थर्ड इंडेक्स पे आ जाएगा। ये हमारी फाइनल लिस्ट होगी। तो अब हमें ये नोड को इलेवन और एट के बीच में डालना है। तो सबसे पहले तो हमें ये लिंक तोड़नी पड़ेगी, जो हमने पिछले स्लाइड में भी डिस्कस की। ये लिंक तोड़नी पड़ेगी और ये वाली लिंक इस नोड को रेफर करनी चाहिए ताकि ये लिंक बन पाए ऐसा। और न्यू नोड का नेक्स्ट है वो एट्थ को रेफर करना चाहिए इस तरीके से, तब जाके नोड इन दोनों nodes के बीच में आएगा। तो अब हम देखेंगे कि कैसे होगा। हमें ये लिंक तोड़नी है, तो जिस भी पोजीशन में हम ये नोड इंसर्ट कर रहे हैं उसके एक पहले पोजीशन पे हमें आना पड़ेगा। तो उसके लिए हमें वाइल लूप प्रोवाइड करेंगे। तो सबसे पहले हम करंट को हेड से स्टार्ट करेंगे जो कि जीरोथ इंडेक्स पे है। हमें काउंटर बनाएंगे जो जीरो से स्टार्ट होगा। अब इस वाइल लूप में हमें कंडीशन प्रोवाइड करेंगे कि counter should be less than position minus one. Position की वैल्यू टू है तो टू माइनस वन वन हो जाएगा, और काउंटर की वैल्यू जीरो है तो zero is less than one, तो ये कंडीशन ट्रू हो जाएगी और ये वाइल लूप एग्जीक्यूट होगा। और ये इसीलिए एग्जीक्यूट होगा क्योंकि करंट अभी इस नोड पर है, हमें इस नोड में इंसर्ट करना है, तो हमें इस नोड तक पहुंचना है कैसे भी करके। तो इसका मतलब वाइल लूप एक बार तो चलेगा। तो तब ये कंडीशन हमें मदद करती है एक स्टेप आगे ले जाने में। हम काउंट की वैल्यू बढ़ा देंगे क्योंकि अब हम एक स्टेप आगे जा रहे हैं। करंट को उसके नेक्स्ट पे लेके जाएंगे, तो करंट डॉट नेक्स्ट की वैल्यू हम करंट में असाइन करेंगे। करंट डॉट नेक्स्ट इस नोड को रेफर कर रहा है तो उसकी वैल्यू करंट में आ जाएगी, तो करंट सेकंड नोड पे आ जाएगा इस तरीके से। अब हम फिर से चेक करेंगे, काउंटर की वैल्यू वन है, टू माइनस वन वन होता है, one is not less than one, तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी। इसका मतलब है वाइल लूप से बाहर आ जाएंगे। तो जब हम वाइल लूप से बाहर आएंगे तो करंट पोजीशन माइनस वन तक पहुंच चुका होगा, जो कि यहाँ पर ऑलरेडी पहुंच चुका है। तो हमें इस नोड का रेफरेंस मिल चुका है। अब हमें न्यू नोड को इन दोनों nodes के बीच में ऐड करना है जो कि इंडेक्स टू होगा। और हमें यह भी देखना है कि जब ये नोड इंसर्ट होगा तब ये जो नोड है एट, ये मेमोरी से लॉस्ट नहीं होना चाहिए, ये लिस्ट का हिस्सा बने रहना चाहिए और ये नोड इन दोनों nodes के बीच में आ जाना चाहिए। तो सबसे पहले तो न्यू नोड का जो नेक्स्ट है वो null को रेफर करता है। ये वो हमारा नोड है, इसका नेक्स्ट अभी null को रेफर कर रहा है। तो अगर इसका नेक्स्ट एट को रेफर करने लग जाए तो फर्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे, करंट का नेक्स्ट ये नोड है, इस नोड को हम न्यू नोड के नेक्स्ट में डाल देंगे, तो न्यू नोड का नेक्स्ट null है। इस असाइनमेंट के बाद क्या होगा, न्यू नोड का नेक्स्ट एट को रेफर करने लगेगा, इस तरीके से। तो ये तो हो गई हमारी पहली स्टेप कि हमारा ये जो न्यू नोड है, इसका नेक्स्ट एट को पॉइंट करवा दिया। अब दूसरी स्टेप में हम इस नोड तक इसीलिए पहुँचे थे क्योंकि हमें ये लिंक तोड़ना है और इस लिंक को तोड़ के करंट का जो नेक्स्ट है वो इस नोड को रेफर करना चाहिए। एट से हटा के उसे नाइन पे रेफर करना चाहिए, तभी ये नोड बीच में आ पाएगा। तो उसके लिए क्या करेंगे, न्यू नोड की वैल्यू जो कि इस नोड को रेफर कर रहा है वो हम करंट के नेक्स्ट में डाल देंगे। तो करंट का नेक्स्ट इस नोड को रेफर कर रहा है, तो सबसे पहले तो लिंक टूटेगी और इस असाइनमेंट के बाद करंट का नेक्स्ट न्यू नोड को रेफर करेगा, तो ये कुछ ऐसा करेगा। तो यहाँ पे हेड फर्स्ट नोड को रेफर कर रहा है, अब फर्स्ट नोड इलेवन को रेफर कर रहा है, इलेवन पहले एट को कर रहा था, अब नाइन को कर रहा है, और नाइन का जो नेक्स्ट है वो null था, अब एट को रेफर कर रहा है। तो यहाँ पे इस तरीके से नोड इन दोनों nodes के बीच में आ गया है। तो उसे इंसर्ट करने के बाद सबसे पहले तो साइज बढ़ाएंगे। अब यहाँ पे चार nodes है लिस्ट में, तो साइज फोर हो जाएगी और ये लिस्ट कुछ इस तरीके से दिखेगी कि ये जो नोड था हमारा, अगर आप देखो तो वो इंडेक्स टू पर आ गया है क्योंकि हमें पोजीशन टू पे डालना था और स्टार्टिंग में नोड एट पोजीशन टू पे था तो वो थ्री पे आ गया, तो वो एक स्टेप आगे चला गया और ये नोड इन दोनों nodes के बीच में आ गया। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया तो एक लाइक और कमेंट कर देना, और अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब कर लेना। Thanks, have a nice day.